हेलो बच्चों, पहले वीडियो में हम लोगों ने अभी तक पढ़ा Dainik Jivan Mein Vigyan के उपयोग। अब उसी पार्ट का आगे का पार्ट पढ़ेंगे कि जो परंपरा परंपरागत प्रयोग में आने वाले साधन थे और अब उसकी जगह वर्तमान में जो विज्ञान के कारण जो वर्तमान में उसकी जगह प्रयोग हो रहे हैं तो कौन-कौन से साधन हैं। तो देखिए, जैसे यहाँ पे है भोजन बनाने में पहले मिट्टी का चूल्हा होता था, अब गैस चूल्हा आ गया, ओवन आ गया, कुकर आ गया, ये सब। ऐसे ही कृषि के लिए पहले हल बैल ये सब हुआ था, गोबर की खाद। अब क्या है, अब ट्रैक्टर है, अब ये खाद आ रही हैं, उर्वरक, यूरिया, पोटास, कीटनाशक दवाएँ, ये अब आजकल। ऐसे ही यातायात के क्षेत्र में पहले बैलगाड़ी, तांगा, ऊँट, इससे लोग जाते थे। अब अब तो जानते हो आप, साइकिल, कार, बस, स्कूटर है। ऐसे ही हर एक क्षेत्र में है। यहाँ पे कुछ गिने चुने क्षेत्र दिए हैं, जैसे मनोरंजन। मनोरंजन मतलब जिससे हमें आनंद प्राप्त हो, ऐसे साधन मनोरंजन। तो पहले क्या होता था, नाटक, नौटंकी ये सब हुआ करते थे, कठपुतली नृत्य ये सब। अब आजकल आप देख रहे हो वीडियो गेम है ना, सब पबजी खेल रहे हैं बच्चे, कोई कोई गेम खेल रहा है, रेडियो और मोबाइल ये सब उस पर गेम खेल रहे हैं। पांचवा है संचार। संचार का मतलब जिस माध्यम से हम अपने विचारों को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाते हैं। तो पहले कैसे पहुंचाते थे, पहले चिट्ठी होती थी, है ना, या कबूतर, है ना, गाना है कबूतर जा कबूतर जा चिट्ठी दे आ, वैसे अब क्या है, अब टेलीफोन मोबाइल इससे जाता है, फटाफट मैसेज पहुंच जाता है। नेक्स्ट है चिकित्सा के क्षेत्र में। चिकित्सा मतलब दवा। पहले नाड़ी पकड़ के देखते थे वैद्य लोग, जड़ी बूटी देते थे। अब क्या है, अब सब, अब नई नई मशीनें आ गई हैं, तुरंत सब शरीर के बारे में जान जाते हैं क्या क्या कमी है, फिर उस हिसाब से दवा देते हैं। नेक्स्ट, शिक्षा के क्षेत्र में मतलब एजुकेशन। पहले गुरुकुल और जंगलों में जाते थे, गुरु जी के पास आश्रम में रह के पढ़ते थे। अब कैसे, अब तो नए नए स्कूल हो गए हैं। अब आप देख रहे हैं आजकल, आजकल अब जो है ऑनलाइन क्लासेस, घर बैठे बैठे पढ़िए आप, मोबाइल पे पढ़िए, दुनिया में कहीं बैठ के पढ़िए, किसी से भी पढ़िए, है ना। अंतरिक्ष, अंतरिक्ष के क्षेत्र में, अंतरिक्ष में जो हम ऊपर देखते हैं आसमान की तरफ, जो हमें दिखता नहीं नीला नीला, वही अंतरिक्ष। उसके बारे में पहले साधारण दूरबीन होती थी, अब क्या, आप देखो वहाँ भेजे जा रहे हैं चंद्रयान और रडार, मंगलयान, ये सब इंडिया भी भेज रही है। तो नई नई खोज हो रही है। तो ये और नवा है रक्षा के क्षेत्र में। पहले रक्षा के क्षेत्र में मतलब पहले युद्ध कैसे होते थे, भाला, तलवार, तीर, गदा, इससे होता था। रामायण महाभारत में देखा आपने। अब नए युद्ध कैसे होते हैं, आप तो देख रहे हो, परमाणु, पिस्तौल, अब ये, और उससे भी सबसे खतरनाक है ना बायोलॉजिकल वीपन, जो अब कोरोना वायरस जैसे है, ऐसे किसी के देश में छोड़ो सब लोग ऐसे ही मर जाएंगे।
तो आप ये ये जो थे, तो जो पहले यूज होते थे अभी भी यूज हो रहे हैं, वो परंपरागत जो पुराने ज़माने में, और जो नए नए यूज हो रहे हैं वो वर्तमान में है। तो क्या होगा, जब हम बड़े, जब आप लोग बड़े होंगे, आपके बच्चे होंगे, तो अभी आप टीवी या मोबाइल जो नए नई चीज़ें यूज़ कर रहे हैं उनके ज़माने में ये पुरानी चीज़ें हो जाएंगी, तब तक और नई नई टेक्नोलॉजी आ जाएगी। तब जो आप यूज कर रहे थे वो हो जाएंगे परंपरागत और उनके हो जाएंगे वर्तमान विज्ञान के नए प्रयोग वाली चीज़ें। आगे देखते हैं, विज्ञान के प्रयोग से कुछ समस्याएं भी उत्पन्न होती हैं ना, ये भी इसका इसी पार्ट की तीसरा पॉइंट है। तो समस्याएं देखो, बहुत ढेर सारी समस्याएं भी हैं। इससे क्या है, पर्यावरण में असंतुलन पैदा हो जा रहा है और बहुत प्रदूषण हो जा रहा है, धूल धुआं बहुत हो रहा है, गाड़ियां मोटर गाड़ियां ये सब चल रही हैं, तो इसके कारण पर्यावरण असंतुलित हो जा रहा है, जंगल कटे जा रहे हैं तो जानवरों को रहने की जगह ही नहीं है, गर्मी बढ़ रही है, कभी तूफान आ रहा है, तो ये पर्यावरण गड़बड़ हो रहा है, इसीलिए तो हो रहा है। और अब खेतों में रासायनिक उर्वरक और कीटनाशक का यूज हो रहा है, जिससे नई नई बीमारियां बढ़ रही हैं और जीव जंतु मर रहे हैं, उससे मिट्टी में प्रदूषण और पानी भी गंदा हो जा रहा है सब। और मशीनों से ज़मीन से अंदर से पानी निकाल के सिंचाई हो रही है और दूसरे उद्योग धंधों में यूज हो रहा है ना, तो उससे नीचे ज़मीन के अंदर का पानी धीरे धीरे सूखता जा रहा है। जब पानी ही नहीं रहेगा तो हम लोग कैसे जीवित रहेंगे, है ना। चौथा अगला पॉइंट देखो, क्या और क्या समस्या होती है। बहुत तेज तेज ध्वनि वाले संगीत, डीजे, लाउड स्पीकर बढ़ता है तो उससे भी जो हमारा दिमाग पे है बुरा असर पड़ता है, सर दर्द होने लगता है। अगला है जो विज्ञान के कारण नई नई चीज़ें बनी, जैसे पॉलीथीन है, पॉलीथीन पे अब देखो रोक लग रहा ही जा रही है, लगाई जा चुकी भी है, है ना। गुटखा का पाउच डाल देते हैं, पॉलीथीन सब कहीं, उससे कितना कूड़ा कचरा फैल रहा है। तो ये विज्ञान ने ही बनाई थी, पहले सुविधा के लिए बनाई थी कि पन्नी रख लो, उसमें सामान लेके आराम से घर चले जाओ, झोला नहीं ले जाना पड़ेगा बैग, लेकिन अब वही समस्या कर रहा है। आगे रेडियोधर्मी विकिरण पृथ्वी पर हो जा रहा है, जिसे ओजोन, ओजोन क्या है, ओजोन जो है हमारे अंतरिक्ष में एक गैस की लेयर जैसी है और हम लोग यहाँ पृथ्वी पर रहते हैं। जब यहाँ पे सूरज की किरणें आती हैं तो इससे छन छन के आती हैं, है ना, पृथ्वी पे। अगर ये डायरेक्ट आ जाएंगे तो हम लोगों के शरीर में नुकसान पहुंचाएंगे, छन के आती हैं तो हम लोगों का शरीर में नुकसान नहीं होता है। तो ये ओजोन लेयर यहाँ पे क्या हो जा रही है, यहाँ पे ऐसे इसमें छेद होते जा रहे हैं, तो डायरेक्ट लाइट आएगी तो जिसके ऊपर पड़ेगी उसको बीमारियां हो जाएंगी। परमाणु ऊर्जा, ये देखिए परमाणु ऊर्जा नागासाकी हिरोशिमा जापान का शहर है, वहाँ पे परमाणु बम गिरा दिया था अमेरिका ने, तो वहाँ बहुत लोग मर गए थे। अभी भी वहाँ बहुत से बीमार लोग पैदा होते हैं। इसलिए हम लोग फ्रिज का यूज करते हैं, एसी का यूज करते हैं, उसमें गैस डाली जाती है एक, उसका नाम होता है C F C, chlorofluorocarbon, ही बहुत पूछा जाता है। उसके कारण जो ओजोन परत थी वही ओजोन परत खराब कर रही है, वही सी एफ सी।
और सड़कों पर वाहनों के कारण धुआं और ये सब हो रहा है, उससे क्या बीमारियां हो रही हैं? सिर दर्द, दमा और सांस की बीमारी हो रही है। तो ये देखा आपने कि विज्ञान से क्या क्या समस्याएं हो रही हैं। अगला पॉइंट देखते हैं कि विज्ञान की खोजों में कुछ भारतीय और कुछ विदेशी वैज्ञानिक हैं उनके बारे में। तो बहुत पुराने समय में जो है हमारे यहाँ पे चरक थे जो जड़ी बूटियों से बनाते थे औषधियाँ यानी कि दवाएं। उसके बाद सुश्रुत थे शल्य चिकित्सा, शल्य चिकित्सा मतलब जो ऑपरेशन कर देते थे अच्छे से। उसके बाद आर्यभट्ट ने पाई का मान दिया, श्रीधराचार्य ने गणित का दिया, गणित की खोज की। ये तो बहुत प्राचीन लोग हैं। इसके अलावा और भी हैं काफ़ी लोग जो भारत के। ये देखिए यहाँ पे टेबल दी हुई है, तो हम एक एक के बारे में नहीं बताएंगे, आप वीडियो को पॉज करके टेबल देख के सब किसने क्या किया है उसको ज़रूर लर्न कर लीजिए। देखिए जगदीश चंद्र बोस है ना, C V Raman, S Ramanujan, S N Bose, Meghnad Saha, T R Seshadri, Homi Jehangir Bhabha, Vikram Sarabhai, ये पूरी लिस्ट दे रखी है। यहाँ पे कुछ मेन मेन देखो वैज्ञानिकों की फ़ोटो भी दे रखी है, जैसे Aryabhata, C V Raman, Homi Jehangir Bhabha, Kalpana Chawla, A P J Abdul Kalam. तो इन लोगों ने क्या काम किए हैं ये ज़रूर याद कर लेना है ना। ये अपने भारत के वैज्ञानिक हैं, उनके सामने उनका क्या काम किया है वो लिखा हुआ है ये, है ना, सबके सामने। ये देखो ए पी जे अब्दुल कलाम है, उन्हें प्रक्षेपण शास्त्र मिसाइल, मिसाइल बनाई है ना, तो मिसाइल मैन भी उनको कहते हैं। ऐसे सबने कुछ ना कुछ किया, उनके सामने काम है। ये आप अपनी नोटबुक में डाउन नोट डाउन कर लेना और याद कर लेना। आगे देखते हैं कुछ विदेशी वैज्ञानिक, उन लोगों ने भी बहुत खोज की है। ये देखिए नाम दिए हुए हैं, एडवर्ड जेनर, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, इन्होंने पेनिसिलिन की खोज की। मैडम क्यूरी जो रेडियम और पोलोनियम की खोज की। अभी आप बड़ी क्लासेस में आएंगे तो मैडम क्यूरी के बारे में पढ़ेंगे, बहुत बड़ी वैज्ञानिक थी। हैं। गैलीलियो ने दूरबीन की की, उसी से हम लोग आस अंतरिक्ष में नई नई चीज़ें देखते रहते हैं। थॉमस एडवा एडिसन, इन्होंने बल्ब का किया, विद्युत बल्ब का खोज किया। और ये सब इतने नाम दिए हुए हैं, उनके सामने उनके काम भी दिए हैं। आप इनको भी अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए और, और ज़रूर याद कर लीजिए। यहाँ पे कुछ मेन मेन जो वैज्ञानिक हैं उनकी यहाँ पे फ़ोटो देख रखी हैं, ये दिखा रहे हैं थॉमस एडिसन जिन्होंने बल्ब, ये मार्कोनी, ये मैडम क्यूरी हैं, ये गैलीलियो हैं, रॉबर्ट आइंस्टीन तो बहुत फेमस थे वैज्ञानिक। तो इन लोगों के नाम और उनके काम आप नोट करके याद कर लीजिएगा, बड़े बड़े एग्जाम्स में सब कहीं पूछा जाता है। चलिए अब ये अंत में ये भी जान लेते हैं ये देखिए ये इंडिया के हैं जिनको नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ। नोबेल पुरस्कार दुनिया का सबसे बड़ा पुरस्कार है, जो C V Raman, Hargobind Khorana, Subrahmanyan Chandrasekhar, Albert Einstein, Madame Curie, Alexander Fleming आदि इन लोगों को नोबेल प्राइज मिला है। इसमें विदेशी भी हैं, इंडियन भी हैं। और अपने देश में वैज्ञानिक, जिसमें बड़े बड़े वैज्ञानिक काम करते हैं, इसरो, जो इसरो क्या है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान। अंतरिक्ष मतलब जो आसमान के बारे में, जो ऊपर देखते हो नीला नीला आसमान, उसके बारे में खोज करते हैं। तो उसके बारे में कैसे खोज करते हैं? क्या वहाँ वहाँ जाके खोज करते हैं? नहीं, वहाँ नहीं, उसका एक मुख्यालय है बंगलोर में, बंगलुरु में। इसकी स्थापना हुई पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। इसका साठ में नाम है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। तो ये वैज्ञानिक यहाँ रह के, ज़मीन पर रह के ऐसी ऐसी मशीनें बनाते हैं जिनको मिसाइल से या रॉकेट से छोड़ा जाता है। कहाँ? जो ऊपर अंतरिक्ष दिखता है है ना, तो कृत्रिम उपग्रह है ना, सैटेलाइट बना के छोड़ते हैं। तो उससे हम वहाँ से जब पृथ्वी में, जब हमारी पृथ्वी यहाँ पे नीचे है, है ना, जब हम पास से देखेंगे, यहाँ पे खड़े होके देखेंगे तो इतना ही दिखेगा। अगर कोई चीज़ यहाँ पे हम अंतरिक्ष में, जो इतना पृथ्वी के आसपास हवा भरी हुई है, ऊपर अंतरिक्ष से यहाँ से अगर कोई चीज़ को देखने के लिए छोड़ दें, ये यहाँ रहेगी तो ऐसे पूरा पृथ्वी पे ऐसे नज़र रहेगी। तो इसी से यहीं पे सैटेलाइट, ये सैटेलाइट होते हैं, यहाँ छोड़े गए। इसी से जब इसकी यहाँ पे आती हैं तो यहाँ पे कैच करने के लिए एंटीना वगैरह लगाए जाते हैं। तो यहाँ पे सबके घरों में, इतनी दुनिया में सबके घर में टीवी चलती रहती है। या यहाँ पे पृथ्वी पर कुछ होने वाला है, तूफान आने वाला है, या समुद्र में है ना लहर उठ रही है, या कोई मौसम खराब हो रहा है, तो वो सब सूचना इतने में यहाँ पहुँच जाती है। ऐसे इधर होगा तो इसलिए ये यहाँ पे अंतरिक्ष अनुसंधान है, वहाँ पे मशीनें या सैटेलाइट उपग्रह भेजे जाते हैं। तो अगर आपको ये नीचे जो प्रश्न दिए हुए हैं, इनको सब प्रश्नों को करिए। अगर नहीं आ रहा है तो वीडियो को बार बार देखिए, है ना। जब तक आप प्रश्न नहीं कर पा रहे तो वीडियो को बार बार देखिए और करने की कोशिश करिए। ठीक है बच्चों, ओके, थैंक यू.